एलो गाइस और वरकूम बाक तो मैं चैनल तो क्या हाले सब्सक्राइब करो भाई के जानल पर रोज ही नया वीडियो आते रहते हैं आपके लिए रोज नया कॉंटेंट लेकर रहते रहता है तो भाई को सपोड कीजिए सब्सक्राइब कीजिए वेल नोटिफिकेशन को प्रस किजिए ताकि आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपके इन बॉक्स में आपको मिलते रहे ताकि आप एक भी वीडियो उने इसना करें मेरे चैनल पर चलिए अब गेम शुरू करते ज्यादा बढ़ बढ़ हो गई मीरी बहुत ज्यादा हो गया हमारा बढ़ बढ़ हम थोड़ा आरफ से खेलेंगे और सिंगल सिंगल देकर साय स्ट्राइक रोटेट करते रहेंगे आरेन खान को भी चैनल देंके खेलने का और उसके बाद जैसे हम सेट हो जाते हैं प्रिवेस सेनिंग में में लगे थे नौ बॉल सेट होने के लिए दसवे बॉल से हम अगर आप लोग रिजन बताओगे और अगर मौका दोगे किसी नए क्रियेटर को कि वो अपने आपको सुधार सके तो वो डेफिनेटली वो काम करेगा सुधार ने का ट्राइग करेगा और मैं कॉंटेंट में हमेशा कुछना कुछ चेंजस को करते ही रहता हूँ आपने देखा ही होगा मेरे वीडियो में कभ अज़िया इंट्रो के साथ में पुस नए आड़ कर दिया आउट्रो के साथ में पुस नए आड़ कर दिया वीडियो को एंड़ करते वगते हैं अप लोगों को थोड़ा नया कॉंटेइंट मिलते रहे हर बार तो गास बहुत जादे हल्द़फूल होगाँ अगर आप गेम्स के पॉर्टफोलियो में विचिस फॉल गाइस जो आई थिंक वीकेंड के टाइम पर हम हमारे गेम के साथ में जो प्रिकेट का लाइस प्रिम होता है उसके साथ में आगे के लेंगे अभी तक बहुत ही शुरुआती लेवल पर हूं मैं और मैं अभी तक इतना दा प्रो अग्वाइश चाहता हूं कि मैं वो जर्म भी आपके साथ में शुरू करूं और मैं उस गेम को भी आगे बढ़ाओ आपके साथ में आपके सपोर्ट सब्सक्राइब तो अगर आपको लमतर को लाइस थी बाद्ने के बाद तो मुझे आप आज आच के वीडियो के कमेंट से करने के लिए थोड़ा डिपेकल्ट गेम है भूस में कितनी दिर तक कहलेंगे ज़रूर नहीं कि में हर बौर क्वालिफा हो जाओ ना हूँ तो को सकते हैं मुझे गालिया भी पड़े हैं मेरे चैनल पर कोई बात नहीं लेकिन जर्नी शुरुवात करने का अपना एक मज़ा होता जिस तरीके से मैंने क्रिकेट करियर मोड की जर्नी का शुरुवात किया था स्टार्टिंग में और हम बहुत क्लोज है या इनों काफी एपिसोड्स हो चुकि उसके बाद हमें मौका मिला है कि सिलेक् सेलेक्षिन जल्दी हो पाए और आप लोग मुझे मुंबाई का कला करते हुए जल्दी देख पाए मुंबाई की तरफ से कहलते हुए तो इसी वजह से मैं आज बहुत संबल संबल के कहल रहा हूं और इसी बीच मैंने देखा कि सौरंग की लीड पूरी हो चुकी है हमारी चुकी हाथ के मढई देजाए हमारा हमेशा ही होते रहे हैं दो स्टांट मिलने के बाद इस तरीके से आरें धानने विगट एक दिफिए अपनी 24 को स्कॉर हो घुर में निया हुआ है मौका आज के टाइम पे वन डाउन आने का खीम अच्छा च्लता है नीचे के लिडिभ एक मास्तर श्टोक तो हमारा काफी अच्छी तरीके से चल गया है, not necessary, हर बार चल जाए, तो मैं try काता हूं, दूसरा मास्टर स्टोक ले करके कूंस को उपर लाके, इसी तरीके से हम लोग मौका देंगे उन लोगों को जुनका बाटिंग अच्छा रहा है, हमारे टीम में कैप्टन से हमारी इसी रहने वाले जो ग्रूम करेगी प्लेयर्स को हमारे दूसरे भी ताकि वो लोग भी उपर आ सके और वो लोग भी कॉंट्रिबूट कर सके पहुंटर तो पहुंच जाएगे और पहुंच गया पीस करते हुए फिल्टर को बाउंटर टक पहुंच गी बॉल आकरी बॉल आ रही है गेम की और की इस और में काफी अच्छे रन जाये है बिना किसी रिस्क के रिस्क फ्री क्रिकेट के लिए हमने एक और चौका सकता है अच्छे शुरुवात है लेक्स साइड पर रन जूडने नहीं पढ़ेंगे अब मुझे पूम्स भाई या जीरो और अब तक वीस बॉल खेल चुके भाई ऑफ़ दमार तो हो जाओ कम से कम टेस्ट मैच के लो पता है लेकिन इतना भी टेस्ट मैच की तरह मत केलो की ऑफ़ और बाउंडरी आते है वह इसी पीच तरह टीफोर और 16 पहुच चुके हम स्कूर इस बाद थोड़ा लॉफटेड खेलने का ट्राय किया मैंने तो चाहिए एक शिक्स मारने को ट्राय करते है लेकिन चाफे अच्छा कनेक्शन नहीं होता है अगर कनेक्शन अच्छा होता त किन बाउंडरी नंदलेस एक वार बाउंडरी मिलते हुए हमें इस बैली के पीचले ओवर में हमने मारे थी चार बाउंडरी अभी तीसरे बॉल पर तीसरी बाउंडरी आ चुकी है रिस्क्री क्रिकेट खेलते हुए यहां पर हम लोग पूरी तरीके से और फिर भी रंस बाउंडरी में से 42 रंस में रहे हैं पता नहीं आ रहे हैं थार ने कितने रंस मारे और कितने एक्सार गई अभी तक मैंने वह नोटिस नहीं किया और यह बढ़िया बॉल के बाद अकल आई कि वहां पर मुझे बॉल नहीं डालना चाहिए डेली को तो उसने एक बॉल तोड यह बाउंडरी क्या सुचके आया है अगैं पांच बॉल में चार चौके लगा चुके हम उसको मुझे मेरे टीम पर डर लगता भी भरोसा करने के लिए कि जैसे में किसी पर बहुरुसा करने लगता हूँ तो बनता मुझे दोकर देके चले जिए लेकिन मुझे फिर भी और लिड बन चुकी है कितनी बन चुके लिड वन थर्टी नाइं ग्रंस की आर एरा नो क्या ही नाम लेकिया देख और लेफ्ट एंड बॉलर वा ये तो बड़ी है अपलब आज हमें रन मारने देने के लिए इन्होंने सोच के आये सेके निंग्स में कि हम कैप्टन को रन म मशन पढ़ता उससे हाफ सेंचुरित हमारी हो गई तस आफ चैनुरी मारी हम अभी तक उनपा 1-43 की लेड हो चुकी है हमारी अप इतनी ज्यादा हम लेड बना सके उतना बेटर होगा हमारी लिए अमारी टीम के लिए उतना जीतने का चांस आक शांस हमारा बढ़ जाएग एंजोई कर रहा है वो मेरी बैटिंग को दूसरे एंज से जब बैटिंग मिल दे तो डिफेंड कर कर के he's just enjoying the flow of the game and the game what his captain is playing right now white ball oh no it's not a good ball sir it's a wide ball boundary खाका के खगया तो सोचा white डालते काओ मैं भी क्या कुछ अलग होना चीए boundary कितनी बार देखो मता चाचेव बहुत को लेकिन हर बॉल एक ही जगह पर डाले जा रहा है और एक ही जगह पर मारे भी जा रहा हूं और हर बार एक आदा दो बॉल चोड़के हर बार एक ही रिजल्ट भी मिल रहा हूं उसके बाद भी दिमाग नहीं चल रहा है इसला कि मेरे को फोड़ा चाल लाइन चेंज करना चाहिए मेरा कोई बात नहीं मेरे को कैप जैसे बीटाल दाल रहे है आपने वह अपने आपने को तो रन मिलने से मतलब है आपने तो रन मारते रहेंगे एक और उन राइव और इसे बीच एक और चौका आते हुए इसे लिए तो गाइस कॉमेंटरी में इंप्रूमेंट हो रही नहीं हो रही आप यह भी बता सकते हमने कहां से जर्णी शुरुवात के थी और अब हम कहां पे चल रहे हैं वारे कॉमेंटरी के लियाज से इस दो भाग लेंगे हम लोग आराम से एक बड़ फे तीन भाग के स्थाइग रखी एक और 161 साथ एक सो एक सट रनों की लीड ओर चुकी अब तक ने आचुके फिर से रंडेने जैसे कि मैंने बोला डेली बन पर पेरों पर बाउनरी थाई आज क्या शोचके आए पता नहीं जोचके आज हम सबसे 50 करेंगे वालिंग में एक और बढ़िया शॉूट और ईक और बढ़िया शॉॉट के साथ एक और बढ़िया बाउंडरी लाज़ख्टड शॉट के लाइट भार भी मैंनेस पर फीलडर नीएं टो factThat I इस लॉक्टेट शॉट के चर्टे का शिक्स भी चली गई तो बहुत बढ़िया होगा वे इस बार बॉल थोड़ी अकल से डाली क्यार मेरा पुल शॉट बन कर दिया इन लोगों ने गेम में क्या ही बता हूं अभी मेरा समझ ही नहीं रहे है क्या बोलना चीह मैंने में शॉट मेरा बंकर जाजी सिस्पर में सबसे जादा रंच मारता था एक और बाउंडरी और पचास पूरे हो जोगे है फास्टेश फिस्टी डेली की हम पहुचे 82 पर 31 बॉल्स में 173 की लीड हो चुकिया दीम की तो आज का दिन का शुरुवात बड़ा अच्छा हुआ है एक बार फिर बाउंसर क्या यह वाइड मिले लो ऑब्यूसली दूसरे यह तीसरे दिन पर खेल दूसरे दिन पर खेल पिच वेर आउट हो चुकिया प फिल्डर कोई नहीं है तो चल जाएगा बाउंडरी मिल जाएगी फिरसे एक बार फिरसे एक बार चार चौके लग चुकिया अब तक पांच गेंडों में टेक्निकली छे गेंडे डाली है लेकिन पांच गेंडे काउंट दोई विकॉज एक वाइड डाली थी और एक और च सब मिस्ट्री क्वेस्ट्टन चल जाएगी फूम्स ने अब भी भी आप दर माक नीवे भाई क्या ही बात है यह बंदा तो अलग इस वैग में जी रहे वडिया ड्राइव लेकिन कोई रन नहीं लेंगे हम लोग रिस्क नहीं लेना में विकेट नहीं डालना फालत हुँ मैं अब दस ने एक विकेट ले लिये अल्रेड़ी आडेन फंक पो अब दस ने आउट किया तीन ओवर में किवाद साथ रन दिया अब तक अबे या सेंचुरी मिस हो गई भाई क्यों मारने गया मैं पर एक बार सेंचुरी मिस होते हुए 90 पर आउट हुए हम 35 गेंडों में 257 की स्ट्राइक रेट प्रसान को बेशते हैं चौते पर किसी को भी बेश दो यार ये लोग रन तो इतना अच्छा इंको प्लाटफॉर्म देखे बेजा था तब भी इन्होंने धानी करना था पूरा देखते हैं कितने पर ओल आउट हुए मेरे आउट होने के बाद मैंने मैं आउट हुआ था 102 रन पर देखो तो ज़रा मैं कितने अच्छा आ एक्सो नौरन मारान एक्सो नौरन मारके पागे क्या ट्रिक्ष कर गड़िये अब कर शूद्रेग हें की तीन की बातीन नियुक्त ने चलो तो बॉलिंग में हम कुछ कर सकते कि ने देखते ट्राइब करते हें क्या लेने का αι बॉलिंग पहली बहुत बढ़ी ह बॉल अंदर की तरफ आते हुए इसके बाद में इसको लेक्स भी नहीं तो नहीं देना प्रिस्क्राइम रन पर डालने को और यह वर के बाद कैप्टन में हूँ तो मैं चॉइस करी सकता हूँ इसको अवर मिलना चाहिए यह लेक्साइड पर फ्लिक कर दिया बॉल और यह बाउंडरी मिलने ही टै और बाउंडरी मिली पहली हमारे ओवर में एक बाउंडरी तो जानी ही चाहिए उसके लगा हमारा ओवर खतम नहीं होना चाहिए अगर हुआ तो कैसे होगा पॉसिबल नहीं हमारा ओवर बिना बाउंडरी के खतम होना बॉलिंग बाद में स्विंग हो रहा है लेट स्विंग हो रहा है बॉल पहले तो सिधा-सिधा ही निकल जा रहे है बॉल कि एक ढ़ी आठी आहिए ठींग बहुआ हुआ मर्लिंग बहुआ और धाई क्यों नाइड़ ? मुआ थिऊ把它 आजेले देख लिड़ता है नादें छर्भे मुन नाजिर नाईड़ काथे सुए डिकमे प्र och Прीक थहे है कर था और बढ़िया बॉल एक बार से बॉल अंदर आते हुए तस ओवर के बाद 38 पे दो चार रन आ है उस ओवर में अभी फिलाल तो पूम्स ने विकेट ली लेकिन हमने क्रिष्णा को बॉलिंग की है कोड़ी दर प्रिष्णा से बॉलिंग कर वाते हैं फिस पीनास को लेकिया इंडी अंट्रोल पूरा हमारे हाथ में अप्लिटी हम ही चैप्तर है यह पकड यह फिल्डिंग सुदार हो याद प्लीज इंप्रूब इस इन दे गेम इन क्रियर मोड इन क्रियर मोड अजुद वर यह उत्रिब أर दीम कुर्डर फिल्म ए् स्टनुट टेड से लियर पूलिंग कुर्डा पूरा इन दोसी क्रियर थीर्थ मुद्ड था चैप्तर इचल्ड पार इंडार्व charisma प्रिव let's bring the fifth slip on early region and first and second and fourth slip for the slip squad I don't want to give him any runs any free runs oh my my that was a good ball but had it hit the stumps you would have got the wicket but unfortunately it did not hit the stumps anyways it's still a good over two boundaries in two overs eight runs of two overs given away already we need to work on our economy which is not great now the day three has already started clicked on the left side for hitting the single should be a single not more than that for sure they are going for second and back for the second because that police man on the third on that boundary area was supposed to throw the ball to the wicket keeper had thrown to me instead catch it bro oh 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 catch catch it catch it catch it चार रर न आ चुके अब दक आउट इह ज़े थे खर अपयर कभी तो उसने जाएगा तेरा आउट दे देगा तो l gains & gone first we get an again a test match we get classic test match we get there but did he get the edge edge and a very good catch by Jay Jay he can say his surname I can say his name I don't have to say but it was an average sort of an innings we saw from them you know just how rare it is though you know just how rare it is though he came too early the key end of the over another poor run sighting of that over and the weekend as well यह बाई बहुत जाद अच्छे से कर दिया और उसके बाद कैश भी पकड़ लिया बड़ा सुपरमें डाइफ करके बालेंग बालेंग ब्रो बन इस ताम इस तो बो तो बाउंडरी तो इस नो बड़ी वो इस गोई तो इस अन्लेस okay three if not four for sure let's move it for the next ball oh it swung away and abadi had no clue whatsoever just not timing it at all that's poor play edge oh boy how's that huge shout the bowler seems very comfortable क्या हुआ मुझे समझी मी निया है head लगने के बद हो क्या गया falling boy इधर मार दे थोड़ा catch it ओ यार कोई फिल्डर ही नहीं है भाई यार कम ओन यार फिल्डर जहां से अटा वहीं बॉल जाती है पता नहीं जिल्डर ली ने चलो अब मैं वह गली भी नहीं रखना में वह पाच्वास की फिल्डर रॉण्स the captain going with an aggressive field how's that huge appeal आज़ाई प्लेर अपेल नहीं कर रहा है पाके सब के सब अपेल कर रहे और ये तो लोड़क गाई टीम इम्रान भाई थिर से ओपी इम्रान भाई ओपी इन दे चैट हो जाए बाई बनता है a new bowler is coming into the attack इम्रान भाई ओपी इन दे चैट एक बर हो जाए बाई ओए यार बज़ गया जमाल को दिख दिया हमारा कमाल एक बार और कमाल दिखाते हुए जमाल को हम लेकिन जमाल अपना कमाल नहीं दिखा रहे है एज दे के एज दे तो मजा है थोड़ा एज ही नहीं देता जमाल या जमाल या एज दे ये लो एज दिया भी तो कैसे दिया अबे इदा थ्रो कर बेक अभी तो non-striker end पर थ्रो कर रहा था में एके चेंज तो कर चेंज तो नहीं कर दिया है ये लोग और भाई ने इतने में सिंगल ले लेते यार एज लग जा ना भाई ला मैं चाहिए एज हमें चाहिए एज एज लग जा एज एज कीसे लगीगा इदर बॉल डालेगा तो सिंगल के साथ ओवर समाप दो रना है उस ओवर से और अनन्द भाई एक और विकेट लेकर निकल लिया तब तक आनन्द और इम्रान दोनों बढ़िया प्लेयर्स है यार मेरे टीम में तो यह भंबी ट्राय करते है एक आदा विकेट निकालने के लिए वो तो हमेशा ही करते रहते लेकिन मिलती नहीं वो लग बता हो डाट यह आउट होना चाहिए यारी कैसे कैसे नौट आउट है मेरे को समझता नहीं में अभी तो आउट है अभी क्या कर दिया अभे यह क्या कर दिया यार अले यार यह सब मेरे इसमें क्यों करने को चाहिए रहता है तुमको और यह जले पर नमक छिड़कते हुए पर बच गया या इसनी बार बचेगा इतनी बार बचेगा बे कभी ना कभी तो आउट हो जाएगा अंदर आके खेल रही है भी शाना है बहुत बच जान पत्ति कर गांद आउट अरे कभी तो खुद भी पूछ ले आउट सब पूछ रहे तो इसे नहीं चेक अभी तो इसे लगता है इसको चलो खतम होने आया आननन ने एक और विकेट लेली चौर्थी विकेट लेली आननने अब क्या आननन को आकरी विकेट मिलते ब्रह्म जमार आउट की या फिर टेली की स्वरी जमाल की या मुझे मिलते विकेट वो देखना पड़ेगा आउस्त है त्यार अभी तो आउट देदे भाई क्या प्रॉब्लम है तरको जिंदगी में तो बाई यह तो यार बॉलर लोग भी आके रन मारके चले जाते बड़को ब्रह्मा राउट आएंगे नहीं ब्रह्मा राउट तो अभी आया था चमाल आ गया वापिसे स्ट्राइक पर नहीं हो राया जाएंगे अपांडरी प्रॉब्लम नहीं पर नहीं हो रहा यार नहीं दो कि अंवांडरी प्रॉब्लम और अव्लिव ने वह तो एज लग ना भाई एक बार तो एज लग जा अभे यार फिर यह नहीं लागी यार अभी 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 इसे लगती सो पहले से पतर चाल जाते हैं मैं बॉल्ट्या डालने वालो पहले अंदर आजी तिक एच और फाइनली आओ दूसरे विकेट मुझे ही मिली इस वार और यह जीत के साथ कैप्टन सी का सिल-सिला चलते कैप्टन प्लस मैन ऑफ दूमैच क्या बोल इसको कैप्टन ऑफ दूमैच 90 रंच दो विकेट दो नहीं अच्छली तीन विकेट पूरे मैच में और यह मैच जीतते हुए हम आज के एपिसोड के लिए इतना ही काफी है देखते हैं अगला मैच किसके साथ नहीं होने वाले ह और क्या हम सिलेक होने वाले की नहीं उसके बाद इसको एंड करेंगे कहां चल रहा है हमारे सेलेक्शन भाई जांस बींग कंसीडर कर रहे हो तो करो न जल्दी तो उम्यूली अभी तो दिख रहे है बींग कंसीडर ही बता रहे है अभी तक तो कुछ नहीं नया अब सीधा म करने वाला है यह T20 को कुछ हम थोड़ा एंड करेंग करतें कभी हम एंड में करतें तो कब्यां में ट्रेडिंग में करेंगे आज तो गाई कैसा लगा यह एपिसोड कमेंटर के जबर बताइएगा मुझे कौन से टेमिल करू यार कि रोइंग मशिन में कभी कर नहीं पादा में ट्राइक कर तो होता है क्या मेरे सोगे मेरे जो कंट्रोलर है वो धंका नहीं है अरे यार चूड़ गया तो चूड़ गया हो आरीवा अरे टेरी तराइसे किताईए यहाँ कि धुड़ गया आज बस हो गया कौन सा मेडल सिल्वर मेडल हमेशा की तरह कंट्रोल 6 से बढ़ गया ठीकि कोई बात नहीं तो आज के लिए इतने ही काफ है मिलते हैं अगले एपिसोड में तब तक के लिए तायो नारा